बहुत ही जबर्दस न्यूज एटल की तरफ से टेलिकॉम सेक्टर में टेलिकॉम सेक्टर की दूसरी सबसे बड़ी दिगज कंपनी एटल ने अनाउंस किया है कि वो 4G स्मार्टफोन बनाने वाली कंपनी के साथ बातचीत कर रही है दोस्तो ये वो स्ट्राटजी है ये वो प्लैन है जो रिलाइन्स का जियो हतियार की तरह इस्तमाल करता है दोस्तो रिलाइन्स की क्या प्लैनिंग रही है आज तक हमेशा से पहले से प्लैन्स को फ्री कर दिया जाए low cost plan लाए जाए जब लोगों को उसका नशा हो जाए लोग उसमें घुल जाए मिल जाए उसके बार tariff बढ़ा हो जब लोगों को आदत होगी तो tariff बढ़ाने में कोई तकलीफ नहीं होती है उसके बाद भी अगर लोग exit करते हैं तो फिर भी इतना बड़ा chunk बच जाता है जो आपको कंपनी को profitable बनाने में आपकी help करता है दोस्तो अब भारती एटल ने भी ठान लिया है कि वो 4G स्मार्टफोन बनाने वाली कंपनी से लोग कोस 4G स्मार्टफोन की डील करने वाले हैं ये discussion चल रहा है और ये plan आ गया है दोस्तो इस plan पर क्या होगा जब एटल ऐसी schemes आपके सामने लेके आयागा तो जो मेरा और आपका विश्वास एटल के उपर हमीशा से रहा है क्योंकि एटल सबसे बड़ी कंपनी नहीं है देश की उसने कभी भी कोई ऐसा काम नहीं किया जिससे हमें नुकसान उठाना पड़ा हो और एटल ने हमेशा से इस tough time पे जहां टेलिकॉम सेक्टर बिल्कुल बरबाद बड़ा हुआ था इंदोस्तान में वहाँ पे भारती एटल एक दिगज कंपनी की तरह स्टैंड हुई है जियों ने बिल्कुल सबको खराब करके रख दिया उखार फेका अपनी प्लैन से अपनी स्खीम से अपनी बिजनस से रिलाइंस इंडिस्टी ने सबको बहुत कड़ी टक्कर दी बट उसी टक्कर में भारती एटल डटा रहा हो और भारती एटल ने बहुत अच्छे सर्प्राइज दिये बहुत अच्छे रिटरंस निगाल के दिये और मुझे लगता है इस कदम के बाद में अगर ये फुल फ्लैस तरहीके से ये चीज़ एक्सक्यूट हो जाती है निउस के सेकंड हाफ तक पहुँच वाएंगे जैसे इस निउस का और खुलासा हुआ फिर से एक पार्ट तू वीडियो बना के लिए कहेंगे अभी के लिए अनॉंस्मेंट आपके लिए थी दोस्तों फ्लीज नजर बनाए रखेगा येस एटल कुड़ बी नेक्स्ट मल्टी बेगर इन टैलिकॉम सेक्टर जी उन्ने जो किया सो किया अब बारी है भारती एटल की तो इसके ओपर नजर बना के लिए कि दोस्तों वेरी वेरी ब्रेकिंग न्यूस वेरी इंटरस्टिंग न्यूस तो इसके बारी है वेरी बीडिकॉम सेक्टर में कुछ अच्छा सुनने को मिल रहा है